हमेशा से ही हाइप के उपर ये इलजाम लगता हुआ आया है कि वो हमारे बीटेस के मेंबर वी यानि किम ते ओंक के साथ ना इंसाफी करते हैं और अब रिसेंटली जब दुनिया भर के आर्मीज वी की अलबम को खरीदना चाहती हैं तब उन्हें फिर से ऐसी एक चीज़ का सामना करना पड़ा है और बहुत सारे आर्मीज को लगता है कि हाइब ने मिलकर फिर से वी के खिलाफ एक सारे स्रची और उन्हें फेमस ना करने के लिए अपनी ही खुद की अलबम्स को ना भिकवाने की एक स्ट्राटेजी बनाई अब आपको ये सब कुछ काफी कॉंप्लिकेटेड लग रहा होगा तो इसे सिंपल भाशा में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और फटा फट इंस्टाग्राम पे भी हमसे जुड़ी जाईए तो रिसेंटली काफी सारी आर्मीज ने वी की न्यू अल्बम को वीवर्स और काफी सारे प्लैटफॉर्म के थुरू ओर्डर किया था हाला कि आर्मीज काफी शौक्ड हुई जब उनको रिलाइस हुआ कि हाइब जो है वो डिलिवरी बहुती देर से कर रहा है यही नहीं बलकि नॉर्मल स्टोर्स पर भी वीकी अल्बम को काफी पीछे रखा जा रहा था और उनकी अल्बम को सामने डिस्ट्रे से छुपा दिया जा रहा था बहुत सारे आर्मीज को ये भी बहुती डाउटफुल लगा कि किस तरीके से बहुती सारी एल्बम विकने की उमीद होने के बावजूद भी हाइब ने काफी कम एल्बम को प्रोडूस किया था और जिने प्रोड्यूस किया भी उन्हें बहुती देर से डिलीवर कर रहे हैं तो बेसिकली आर्मीज को अभी अभी पता चला है कि शायद हाइब ने कोई ऐसी स्ट्रेंटेजी बनाई थी जहां पर वो खुद ही वी के अलबम को कम विकवाना चाहते थे और ये काफी बड़ी नायंसाफी है वीक के साथ काफी सारी जगाओ पर आर्मीज ने नोटिस किया कि हाइब ने फाल्तू-फाल्तू रीजन्स दे कर अलबम्स को डिले करा है और वो जान भूज कर डिलीवरी नहीं कर रहे हैं ताकि बहुती सारे armies अपनी albums के order को cancel कर दे हाला कि इस point को लेकर बहुती सारे armies के बीश में dispute चल रहा है क्योंकि कुछ armies का मानना है कि hype खुद ही अपनी albums को इस तरीके से कम करवा रहा है और जानभूज कर कर रहा है ताकि V के साथ यह सब कुछ हो वही कुछ armies का बहुत ही logical point है और उनका मानना है कि अपनी खुद की sales hype क्यों कम कराएगा बहुत चारे armies को लगता है कि भई hype के खुद की album है अगर वी की है तो क्या हुआ hype को तो पैसा मिलने वाला है तो ये क्या sense बनता है कि hype खुदी album produce करके खुदी उसको कम करवा देगा लेकिन जो कुछ भी हो internet पर इस समय काफी जादर तबाई मची हुई है और हर दूसरी army hype के against हो चुकी है बहुती सारे armies गुस्ता है कि hype इस तरीके से क्यों order को बारबर डिले कर रहा है और क्यों armies को जल्दी albums नहीं मिल रही और कुछ proves ऐसे भी है जहां पर पता चलता है कि hype के तरी excuses है वो बहुती ज़दा बिकार है हाला कि hype वी के साथ ऐसा क्यों करेगा इसके पीछे का कोई reason अभी तक नहीं मिल पाया है इसलिए कोई भी clear answer देना बहुत मुश्किल है कि क्या सच में hype वी के साथ ऐसा किया या फिर एक normal coincidence है जिसको armies दादा सोच रही है तो army comment करके जरूर बताओ कि आपको क्या लगता है कि क्या सच में hype वी के साथ ना इंसाफी कर रहा है या फिर ये सब कुछ सिफ एक इत्तफाक है और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर डीजे बेल आइकन प्रेस कर डीजे मिलते हैं आप से अगली वीडियो के साथ